नमस्कार, प्राइम टीवी में आपका स्वागत है। मैं हूं आपके साथ शिखा मल्होत्रा। शुरुआत करते हैं 4 बजे की चार बड़ी खबरों की। उत्तर प्रदेश के अफसरों ने बेजुबान पशुओं के इलाज के लिए जरूरी दवाओं और उपकरणों की खरीद में बड़ा घोटाला किया है। प्रारंभिक पड़ताल में करीब 50 करोड़ रुपए की दवा और सामग्री तय प्रक्रिया को ताक पर रखकर खरीदे जाने का खुलासा हुआ है। वहीं कई दवाएं जांच में घटिया साबित हुई हैं। उपकरण भी मनमानी दरों पर खरीदे गए हैं। राजकीय विश्लेषक की जांच में दवाएं घटिया होने के खुलासे के बाद पहले तो प्रकरण दबाने की कोशिश हुई, लेकिन अब मामला पूरी तरह से उजागर हो गया है, जिसके बाद जांच पड़ताल जारी है।
दवाइयों का क्रय निदेशक रोग नियंत्रण एवं प्रक्षेत्र करते हैं। जहां तक मेरी जानकारी है, दवाइयां क्रय करने की पूरी कमेटी बनी है। उस कमेटी के द्वारा रेट अप्रूव किया जाता है। जेम पोर्टल से खरीदी गई दवाइयों का जेम से आर्डर दिया जाता है। वहाँ से बिल वाउचर लेने के बाद नियमानुसार उसका पेमेंट कराया जाता है। हमारे पास एक जॉइंट डायरेक्टर मानकीकरण स्टैंडर्डाइजेशन भी हैं, वो दवाइयों का बाकायदे जांच कराते हैं। अधोमानक दवाइयाँ होने पर उस कंपनी को ब्लैक लिस्ट करते हैं तथा उसका पेमेंट रोक देते हैं। तो इस तरह के आरोप ये तो बिल्कुल निराधार हैं, इसमें कोई सत्यता की बात नहीं है। लेकिन फिर भी अगर इस तरह के अखबार में या मीडिया में आ रहा तो इसकी पूरी जांच कराई जाए।
पशुओं के लिए खरीदे जाने वाली दवा में प्रारंभिक पड़ताल में करीब 50 करोड़ रुपए की दवा का हेरफेर सामने आया है, जहां सरकार की नीतियों के ऊपर अधिकारी पलीता लगाते हुए नजर आ रहे हैं। विभाग ने बड़ा घोटाला किया है और दवा के साथ साथ सामग्री भी तय प्रक्रिया को ताक पर रखकर खरीदे जाने का भी खुलासा हुआ है। कई दवाएं जांच में घटिया तक साबित हुई हैं। उपकरण भी मनमानी दरों पर खरीदे गए हैं। राजकीय विश्लेषक की जांच में दवाएं घटिया होने के खुलासे के बाद प्रकरण को दबाने की कोशिश भी की गई है। इस खबर पे हमारे साथ बातचीत के लिए संवाददाता नितिन कुमार जुड़ चुके हैं। नितिन, घोटाले का एक और मामला सामने आया, ये घोटाला पशुपालन विभाग से सामने आया है, क्या कुछ जानकारी है?
देखिए, अभी प्राइम टीवी पर 2 दिन पहले एक बड़ी खबर चली थी जिसमें पशुपालन विभाग में ट्रांसफर पोस्टिंग के नाम पर बड़ा घोटाला उजागर हुआ था। ये घोटाला ऐसा था कि 30 तारीख तक मुख्यमंत्री का आदेश था कि सभी विभाग जो ट्रांसफर नीति है उस नीति के तहत ट्रांसफर कर दें, लेकिन पशुपालन विभाग ने पहले तो आवेदन ऑनलाइन मांगा और उसके बाद तत्काल रूप से जो आवेदन आए थे ऑनलाइन उनको निरस्त करके ऑफलाइन आवेदन मांगा 29 तारीख को, और 30 तारीख को एक लिस्ट जारी कर दिया। हालांकि वो लिस्ट ना तो मीडिया के सामने आई, ना कहीं सार्वजनिक हुई, ना तो उस पर कोई स्टैंप और मोहर लगी, लेकिन उस लिस्ट के अनुसार 290 लोगों का ट्रांसफर जो था वो कर दिया गया था और उसके बाद एक एक करके सबका ट्रांसफर निरस्त भी किया गया था। ये खबर हमारे यहाँ बड़ी प्रमुखता से चली थी और उसके बाद कहीं ना कहीं जो विभाग है उस विभाग में जो अधिकारी हैं उनकी जो समस्याएं हैं वो खड़ी हो गई थी। और उसके अलावा अब एक दूसरा जो बड़ा घोटाला है वो भी निकलकर सामने आया है।
जी।
पशुपालन विभाग में इस बार वित्तीय वर्ष में सरकार की तरफ से 65 करोड़ रुपए का जो बजट था वो जारी किया गया था, लेकिन इसी 4 महीने के अंदर ही ये 65 करोड़ का जो बजट है उसमें से 50 करोड़ रुपए जो है वो खर्च कर दिए गए। पशुपालन विभाग में अगर हम जांच पड़ताल जब करी है हम लोगों ने तो उसमें कई चीजें निकलकर सामने आई हैं कि पशुपालन विभाग के जो अधिकारी हैं, जो निदेशक हैं, उन्होंने कितने बेहतर तरीके से इस बजट को पशुओं की दवाओं के नाम पर खर्च किया है। अगर वो आप जानेंगी शिखा तो कहीं ना कहीं आपको भी और हमें भी, हम सबको शर्म आएगी। जो कोल्ड बॉक्स होता है, जिसको हम और आप डीप फ्रीजर बोलते हैं, वो कोल्ड बॉक्स एक ही समय पे उत्तर प्रदेश में, मध्य प्रदेश में और जम्मू कश्मीर में खरीदा गया था।
जी।
उत्तर प्रदेश में इसका दाम था 1.25 लाख रुपया और जब यही कोल्ड बॉक्स मध्य प्रदेश में खरीदा गया तो 47,000 से 49,000 रुपया इसका दाम था। 59,000 रुपया में ये जम्मू कश्मीर में खरीदा गया। ये पहली चीज थी। N95 mask जो इस समय बाजारों में 10 से 15 रुपए में मिल जाता है, विभाग ने वो N95 mask पर पीस 95 रुपया का खरीदा है। इसके अलावा जो कोल्ड बॉक्स खरीदे गए हैं उनके और इसके अलावा बाकी चीजों में भी जो खरीदारी हुई है वो अलग अलग यूनिट्स में खरीदा गया है। मतलब कुछ सामान अभी खरीदा गया है और वही सामान 10 दिन बाद फिर खरीदा गया है। एक महीने के अंतराल पर जो कोल्ड बॉक्सेस खरीदे गए हैं उन कोल्ड बॉक्सेस के दामों में 75,000 रुपए का फेर है।
जी।
मतलब 75,000 रुपया एक महीना पहले वो जो भी दाम था करीब 1,75,000 रुपया, और उसके बाद जब उसी को एक महीने बाद खरीदा गया तो उसका दाम 2,50,000 से ऊपर हो गया। तो आप खुद अनुमान लगाइए कि एक बड़े पैमाने पर ये जो पूरा गोल घोटाला था वो पशुपालन विभाग में किया गया है। इसके अलावा दवाओं के नाम पर, सिरिंज के नाम पर कई सारे जो घोटाले हैं वो परत दर परत जो है वो खुलते जा रहे हैं। अच्छा, इसकी जो दवाएं आई थी पशुओं को देने के लिए कि पशुओं को स्वस्थ रखा जाए, पशुओं की दवाएं जो थी वो विभागों ने खरीदी थी, जब इसके मानकों को चेक किया गया तो ये सारी दवाएं जो थी वो फेल निकली और बताया गया कि ये सारी दवाओं को वापस किया जाए।
जी।
उसके बाद जब इसकी जांच हुई है तो पता चला कि जेम पोर्टल के आधार पर जिन जिन कंपनियों से ये सारा ब्यौरा मांग करके खरीदारी की गई थी, बड़े पैमाने पर विभाग के निदेशक और विभाग के साथ साथ उन जेम पोर्टल के जो कंपनीज थी जिन्होंने इन सामान को विभाग को सौंपा था, उन दोनों के बीच में बड़ी साठगांठ देखने को मिली है। इंद्रमणि है इस विभाग के निदेशक हैं इंद्रमणि।
जी।
दूसरी चीज ये भी है कि इंद्रमणि के खिलाफ दो और अन्य मामलों में गंभीर जो जांच के आदेश हैं वो अपर मुख्य सचिव रजनीश दुबे की तरफ से पहले ही जारी किए गए थे और इस मामले में भी अब अपर मुख्य सचिव रजनीश दुबे ने जांच के आदेश जो हैं वो जारी किए हैं और जवाब मांगा है विभाग से।
जी नितिन, पहले इस मामले को दबाने की कोशिश करी जा रही थी जब ये मामला सामने आया कि 50 करोड़ रुपए का घोटाला किया गया है, और जिस तरह से हमने जानकारी दी है तो क्या ऐसा भी संभव हो सकता है कि 50 करोड़ से ज्यादा का घोटाला हो?
बिल्कुल साफ तौर पर, हालांकि जो ऑन पेपर आया है उस ऑन पेपर में हर एक चीज का दाम दिया गया है। देखिए, ये तो वो दाम है जो सिर्फ दवाओं के नाम पर और दवा को रखने के लिए नाम पर किया गया है। इसके अलावा भी कई सारे घोटाले जो हैं वो पशुपालन विभाग में किए गए हैं। जो कंप्यूटर होता है वो कंप्यूटर जो खरीदा गया है जिसका मार्केट में दाम 59,000 से 60,000 रुपया पड़ता है, पशुपालन विभाग ने 80-80 हजार, 90-90 हजार में वो कंप्यूटर खरीदे हैं।
जी
कीबोर्ड तक के दाम इतने महंगे हैं जिसको अगर हम और आप जान ले तो शायद कीबोर्ड चलाना हम और आप छोड़ देंगे। तो पशुपालन विभाग ने कई सारे जो कीर्तिमान है घोटालों के नाम पर वो स्थापित कर दिए हैं और अब परत दर परत उनके जो घोटालों की जो पोल है वो खुल रही है।
जी
हालांकि आज सुबह जो निदेशक हैं इंद्रमणि, उनसे बात हुई है तो उन्होंने साफ तौर पर इस चीज़ का जिक्र किया है कि मेरी जानकारी में ये पूरा मामला आया है, अब मैं इसकी जांच कराऊंगा। लेकिन इसके पहले दो प्रमुख मामलों में इंद्रमणि के ऊपर पहले से ही जांच बैठाई गई है, उनसे जवाब तलब किया जा रहा है, जवाब मांगा गया है। अब देखना ये होगा कि अब इस पूरे प्रकरण में जहां मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाथ जीरो टॉलरेंस की बात करते हैं, प्रदेश के मंत्री लगातार विभागों की समीक्षा बैठक करने के बाद अपने 100 दिन का ब्यौरा पेश कर रहे हैं और वहीं 100 दिन के अंदर इतना बड़ा घोटाला, वो भी 4 महीने में 50 करोड़ रुपया खर्च कर देना, वो भी इस तरीके से जिसका अगर दामों का अनुमान लगाया जाए तो कहीं ना कहीं उसमें साफ तौर पर सिद्ध हो रहा है कि आखिर जो सामान दूसरे प्रदेशों में 59,000 रुपए, 50,000 रुपए में खरीदा गया, वो हमारे यहाँ 1.25 लाख में क्यों खरीदा गया।
जी
इन सबको लेकर के अब जांच बैठाई गई है, जवाब मांगा गया है।
जी बिल्कुल, बहुत बहुत शुक्रिया हमारे साथ जुड़ने के लिए, तमाम जानकारी के लिए। इस खबर पर हमारे साथ संवाददाता नितिन कुमार जुड़े थे। तो अब देखना ये होगा कि इस मामले में कब जांच शुरू होती है। हालांकि जांच का आश्वासन तो दे दिया गया है, लेकिन जांच कब शुरू होती है और इसका क्या परिणाम निकल कर आता है ये वक्त बताएगा। यूपी के किसानों की हालत लगातार सुधारने में लगी योगी सरकार उनकी आर्थिक स्थिति को मजबूत करने के लिए भी कड़ा और बड़ा कदम उठा रही है। सीएम योगी ने सोमवार को प्रदेश के 50,20,000 से अधिक किसानों को अंश प्रमाण पत्र प्रदान किए। इस दौरान उन्होंने प्रगतिशील किसानों को भी संबोधित किया। वहीं सीएम योगी ने कहा कि किसान अपने परिश्रम से प्रदेश में खुशहाली ला रहे हैं। साथ ही हमने किसानों को माफिया से मुक्त भी कराया है।
उत्तर प्रदेश जिस पर प्रकृति और परमात्मा की सीम कृपा है, उस राज्य के माध्यम से न केवल राज्य की 25 करोड़ की आबादी का बल्कि देश और दुनिया के अन्न के माध्यम से, उत्तर प्रदेश के अन्न के माध्यम से उनका पेट भरने की क्षमता अकेले हमारा उत्तर प्रदेश का अन्नदाता किसान रखता है। आज आप सब यहाँ पर उपस्थित हुए हैं। आप सब गर्मी, सर्दी, बरसात की प्रवाह के बगैर निरंतर अपने परिश्रम से, अपने पुरुषार्थ से उत्तर प्रदेश और देश के अंदर खुशहाली लाने का कार्य कर रहे हैं। उत्तर प्रदेश को देश की सबसे बड़ी अर्थव्यवस्था बनाने में अपना योगदान दे रहे हैं। मैं इसके लिए आप सबका हृदय से अभिनंदन करता हूं, स्वागत करता हूं।
और इस खबर पे हमारे साथ ज्यादा बातचीत के लिए संवाददाता गौरव श्रीवास्तव जुड़ चुके हैं लखनऊ से। गौरव, 50,20,000 से अधिक किसानों को अंश प्रमाण पत्र प्रदान किए गए हैं, इससे कितना बदलाव देखने को मिलेगा? क्योंकि योगी सरकार लगातार किसानों के हित में काम कर रही है, कदम उठा रही है, कितना बदलाव देखने को मिलेगा इस योजना से?
देखिए, यहाँ पर किसानों के लिए नई तरह की व्यवस्था लागू की गई है कि उनको जो है शेयर सर्टिफिकेट दिए गए हैं और शेयर के माध्यम से यहाँ पर जो भी उनका शेयर होगा उसको उनका लाभ मिलेगा। साथ ही साथ मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाथ का ये कहना है कि आगे जाके जब चीनी मिल लाभ में आएंगी तो हम किसानों को बोनस भी देंगे। उनका कहना है हम लगातार किसानों के लिए काम कर रहे हैं, विपक्ष चाहे जितने आरोप लगाए पर हम लगातार किसानों की दुगनी आय करने के लिए प्रयास कर रहे हैं।
जी
इसी कड़ी में 50.10 हजार लाख किसानों के लिए काम किया गया, उनको जो शेयर सर्टिफिकेट बांटे गए, इसकी जो तैयारी थी वो काफ़ी लंबे समय चल रही थी। आज मुख्यमंत्री द्वारा लोक भवन में प्रमाण पत्र बांटे गए हैं अंशधारकों को। उसके अलावा जो जिला मुख्यालय है, जिला मुख्यालय के जो डीएम है और सीडीओ हैं, उन्होंने भी किसानों को ये प्रमाण पत्र दिए हैं, अंशधारक प्रमाण पत्र। इसके साथ साथ जो क्योंकि लखनऊ प्रदेश के लगभग 40 जिलों की 168 गन्ना सहकारी गन्ना विकास समितियों और सहकारी और लगभग 40 सहकारी गन्ना 24 सहकारी गन्ना चीनी मिल सहकारी समितियों को से जुड़े हुए जो 50.10 हजार लाख किसान हैं उनके लिए काम किया गया है।
जी
और साथ ही साथ उन्होंने ये भी कहा है किसानों का अभूतपूर्व योगदान देता है किसी भी प्रदेश के जीडीपी में और किसी भी प्रदेश के आगे बढ़ने में अर्थव्यवस्था में किसानों का योगदान है। और हमने अपने सरकार आने के बाद 1.17 हजार करोड़ का उनका लोन जो वो था वो भी माफ़ किया। इसके अलावा जो गन्ना मूल्य भुगतान है वो भी किया है। हम जो भी व्यवस्था किसानों की कर रहे हैं लगातार करते जाएंगे।
जी गौरव, सरकार कदम तो उठा रही है, लेकिन लगातार किसान आरोप भी लगा रहे सरकार पे, वो चाहे गन्ना किसान के भुगतान की बात हो या फिर एमएसपी को लेकर अगर बात करी जाए, एसकेएम की तरफ से प्रदर्शन की और रणनीति भी बनाई जा रही है, कदम बढ़ाए जा रहे हैं, इसको किस तरह से देखते हैं?
संयुक्त किसान मोर्चा अपनी अपनी पटकथा लगाते हैं। इससे पहले भी जब किसान आंदोलन हुआ था, लगभग लगभग 11 महीने चले था, उसमें भी कहा गया था सरकार के जो 3 कृषि कानून है वो हम वापस कराई, तब तो फिर वापस किए गए थे उसके बाद। पर उसके बावजूद लगातार संयुक्त किसान मोर्चा कहना है कि सरकार हमारी मांग नहीं उठा पूरी कर रही है, जो MSP उस पर बात नहीं कर रही है। मैं आपको बता दूँ, दलहन की MSP भी तय हुई है, गेहूँ चावल की MSP तय हुई है। इसके अलावा अगर गन्ना मूल्य भुगतान की बात करूँ तो मैं आपको बताया 1.77 हज़ार करोड़ का गन्ना मूल्य का भुगतान किया जा चुका है, जो कि उत्तराखंड के बजट है उससे ज़्यादा है। और उत्तराखंड के बजट की बात करें तो वहाँ का बजट 6,10,000 के लगभग बजट रहा और वहाँ से अब आप देखिए किस तरह से बेहतर काम हो रहा है। इसके अलावा गन्ना मूल्य भुगतान हो चुका है और शेयर सर्टिफिकेट के माध्यम से किसानों को लाभ पहुंचाया जा रहा है। इसके अलावा किसान जो बीमा निधि है वो भी दी जा रही है। तो तमाम तरह की योजनाएं किसानों के लिए चलाई जा रही है।
जी बिल्कुल, बहुत बहुत शुक्रिया हमारे साथ जुड़ने के लिए, तमाम जानकारी के लिए। इस खबर पर हमारे साथ संवाददाता गौरव श्रीवास्तव जुड़े थे। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने आज नए संसद भवन की छत पर बने राष्ट्र प्रतीक अशोक स्तंभ का अनावरण किया। उन्होंने नई संसद के काम में लगे श्रमजीवी से बातचीत भी की। राष्ट्र प्रतीक अशोक स्तंभ 9500 किलोग्राम के कुल वजन के साथ कांस्य से बना है और इसकी ऊंचाई 6.5 मीटर है। इसे न्यू पार्लियामेंट बिल्डिंग के सेंट्रल फोयर के शीर्ष पर कास्ट किया गया है। प्रतीक के समर्थन के लिए लगभग 6500 किलोग्राम वजन वाले स्टील की प्लेयर्स फ्रॉम का भी निर्माण किया गया है। तो तस्वीरों में इस स्तंभ की भव्यता देखने को मिल रही है और इसका अनावरण आज खुद प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने किया है। तस्वीरों में आप देख सकते हैं, अनावरण की तस्वीरें हम आपको दिखा रहे हैं। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने आज संसद भवन की छत पर बने राष्ट्र प्रतीक अशोक स्तंभ का अनावरण किया। पूजा पाठ विधि विधान के साथ इसका अनावरण किया गया है। इस खबर पे हमारे साथ बातचीत के लिए संवाददाता विभांशु जुड़ चुके हैं। विभांशु, आज स्तंभ का राष्ट्रीय प्रतीक चिन्ह अशोक स्तंभ का उद्घाटन किया गया है, तो इसको किस तरह से देखते हैं, क्योंकि एक विशाल स्तंभ का ये अनावरण हुआ है आज।
जिम्मेदारों।
जी शिखा, आपको बताएं कि प्रधानमंत्री के ड्रीम प्रोजेक्ट में से एक सेंट्रल विस्टा यानी कि देश का नया संसद लगभग 80% बन के तैयार हो गया है और दिसंबर तक माना जा रहा है कि वो पूर्ण रूप से बन के तैयार हो जाएगा। उससे ठीक पहले आज प्रधानमंत्री सुबह अशोक स्तंभ की एक प्रतिमा का शिलान्यास करते हैं जो कि नए पार्लियामेंट के ठीक ऊपर बनाया गया है। आपको बताएं कि 9500 किलोग्राम के इस स्तंभ को कांस्य धातु से बनाया गया है। साथ ही आपको बताएं कि ये प्रतिमा 20 फीट की होगी। वहीं आपको बताना चाहेंगे कि 8 चरणों में पूरे जो परियोजना है इसका निर्माण चल रहा है और लगभग 7 जो 7 राउंड है वो कंप्लीट हो चुका है और आप जो नया पार्लियामेंट है उसमें 1224 सदस्यों की बैठने की जगह है। वहीं आपको बताना चाहेंगे कि जो निर्माणाधीन संसद भवन है उसके ठीक ऊपर आज प्रधानमंत्री जाके वहां अशोक स्तंभ का शिलान्यास करते हैं, अनावरण करते हैं। उनके साथ स्पीकर ओम बिरला भी मौजूद रहते हैं। लोकसभा के स्पीकर की मौजूदगी के साथ ही साथ जो नगर उड्डयन मंत्री हैं हरदीप पुरी, वो भी मौजूद रहते हैं।
जी
वहीं शिखा आपको बताएं कि अशोक स्तंभ का पहचान जो है वो अशोक सम्राट के समय से था, जहां विश्व के सबसे शक्तिशाली साम्राज्यों में से एक अशोक सम्राट का जो साम्राज्य था उसकी पहचान कहीं ना कहीं अशोक स्तंभ से होती थी। साथ ही साथ जब आप बौद्धिस्ट जगहों पे जाएंगी, बौद्ध स्थली पे जाएंगी, तो वहां पे अशोक स्तंभ का जो निर्माण है उसको देखने का मिलता है। वहीं आपको बताएं कि जब देश आजाद हुआ तो उसे अशोक स्तंभ को एक अलग पहचान दी गई। जी शिखा।
जी विभांशु, अगर इसकी लागत की बात करी जाए तो कितनी लागत से बना है ये भव्य स्तंभ? विभांशु, आप मुझे सुन पा रहे हैं? जी विभांशु, अगर इस अशोक स्तंभ की लागत की बात करी जाए तो उसके बारे में क्या जानकारी है, कितनी लागत से बना है इतना भव्य स्तंभ?
जी शिखा, जारी। जी, मिली जानकारी के अनुसार 6 महीने तक इसकी नक्काशी का काम हुआ, जिसमें हजारों से ऊपर जो धातु कलाकार हैं उनके द्वारा इस स्तंभ को तैयार किया गया। अभी ये सामने नहीं है कि स्तंभ बनाने में कितने रुपए खर्च हुए, मगर इसमें हजारों कारीगरों के द्वारा इसमें नक्काशी की गई, जिसमें कांच की धातु के ऊपर ये पूरी नक्काशी की गई और इसे तैयार करने वाले जो हैं वो गोल्ड मेडलिस्ट है इसी सब क्षेत्रों से लेकर, तो उनके द्वारा ये स्तंभ का निर्माण किया गया है और अटकलें लगाई जा रही हैं। अभी मिली एक सूचना के आधार पर देखें तो यह स्तंभ बनाने के जो कारीगर हैं उन्होंने अपना कोई इसे शुल्क नहीं लिया है। जो मजदूरी होती है वो पूरी तरह उन्होंने कहा कि ये मेरे लिए, मेरे द्वारा समर्पित रहेगा, मेरे द्वारा दान रहेगा संसद को। और आपको बताएं कि विजय चौक से लेकर इंडिया गेट तक 18 जुलाई तक पूरा काम माना जा रहा था कि खत्म हो जाएगा ये इस परियोजना को लेकर।
जी
जी।
बिल्कुल, बहुत बहुत शुक्रिया हमारे साथ जुड़ने के लिए, तमाम जानकारी के लिए। इस खबर पे हमारे साथ संवाददाता विभांशु मणि त्रिपाठी जुड़े थे इस खबर पे।
खबर देवरिया से है, जहां पर बुलडोजर चलने से घर के 6 लोग बेघर हो गए। सोशल मीडिया पर गरीब के आशियाने पर बुलडोजर चलती नजर आ रही है और घर के बच्चे 2 दिनों से खाने के मोहताज हो गए हैं। 60 सालों से झुग्गी झोपड़ी और मिट्टी के बने घरों में रहकर अपना गुजारा कर रहा ये परिवार अब सड़क पर आ गया है, लेकिन कानूनगो ने प्रशासन की मदद से बुलडोजर चलवाकर गरीब के आशियाने को ध्वस्त कर दिया। तो वहीं एसडीएम संजीव कुमार ने बताया कि हम जांच कर उचित कार्रवाई करेंगे।
कहाँ जाएं?
हम लोग जाएं,
3 दिन दाना खाना पानी कुछ नहीं, रोड पर हम लोग कहाँ सोएंगे, कहाँ रहेंगे?
बरसात
का मौसम आ गया, हम लोग कहाँ जाएं?
आप क्या चाहते हैं सरकार से, क्या चाहते हैं अधिकारी से, क्या
यही चाहते हैं कहीं हम लोग को बसाने के लिए जमीन चाहिए, रहने के लिए जमीन चाहिए।
इसकी शिकायत आपने किसी अधिकारी से की है?
नहीं, बिना सूचना बिना नोटिस का।
किसी अधिकारी से नहीं किया,
आपने शिकायत किया है कहीं? कल देवरिया में कहीं जाकर शिकायत किया है?
हम रहनी है जा, अब कोनो नोटिस ना मिलल, ना कागज मिलल, ना कुछ मिलल।
ना कागज मिलल,
अब
सर मेरा झोपड़ी आके उजाड़ रहा है, हमने के रोड पर भीख मांग रहे हैं सर। अब लड़का खैले खैले बिना मर रहे हैं सब, गोरू बछरू सब मर गए,
खाना भी 3-4 दिन से नहीं के बनत, न खाइल जाता। अब लोग हम कहाँ जाएं यहाँ से उठ के?
के खाए वाला है जा, दो पैसा कमा के लेके आओ ना तो सांझी के किन किन खानी जा साहब, खेती बाड़ी है।
आप क्या चाहती हैं?
हमने के जमीन चाहते हैं सर, रहने बसने के लिए।
रोड पर है,
रोड पर है।
आप लोग के नाम पर कहीं जमीन नहीं है?
नहीं सर।
इस खबर पर हमारे साथ देवरिया से संवाददाता रवि रावत जुड़ चुके हैं। रवि, सरकार के आदेशों पर पलीता लगाते हुए नजर आ रहे हैं अधिकारी, किस तरह से देखते हैं, क्योंकि प्रशासन की भी मिलीभगत इसमें कही जा रही है।
जी, रुद्रपुर तहसील अंतर्गत नई खाद का मामला है, जहां 6 परिवारों को कानगो ने प्रशासन की मदद से 6 मकानों को बुलडोजर चलाकर ध्वस्त कर दिया। जैसा कि पीड़ित परिवार का आरोप है, कानगो काफी दिनों से हमारे पीछे पड़े हुए थे और कानगो ने दबंग व्यक्ति के कहने पर हमारे आशियाने पर बुलडोजर चला दिया, जिससे आपको बता दें कि परिवार का रो रो का बुरा हाल है। परिवार खाने दाने के लिए मोहताज हो रहा है और प्रशासन से लगातार गुहार लगा रहा है कि मुझे आशियाना दिया जाए, मैं बेघर हो गया हूँ, मैं जाऊंगा कहाँ।
जी रवि, प्रशासन के क्या इस बात की भनक नहीं है कि सीएम ने किस तरह से आदेश दिया कि किसी भी गरीब पे बुलडोजर नहीं चलाया जाएगा, गरीब को बेघर नहीं किया जाएगा, क्योंकि प्रशासन की मदद से ही बुलडोजर चलवाया गया है?
जी, आपको बता दें कि यहाँ उत्तर प्रदेश के मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाथ जी के मंशा पे पानी फेरते नजर आ रहा है और मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाथ ने स्पष्ट कर दिया था कि जब तक किसी कोई गरीब व्यक्ति को उसका आशियाना नहीं मिल जाता है, पट्टा नहीं मिल जाता, आवास आवंटित नहीं हो जाता, तब तक उस आशियानों को कोई नहीं गिराएगा। और आपको बता दें कि यही देवरिया जनपद के रुद्रपुर तहसील अंतर्गत नई खास में देखने को मिला, जहां परिवार का आरोप है कि कानगो और प्रशासन की मदद से हमारे आशियानों को बुलडोजर से ध्वस्त कर दिया गया और परिवार के लोग बेघर होते नजर आ रहे हैं। छोटे छोटे बच्चे खाने दाने को मोहताज हो गए और परिवार का रो रो कर बुरा हाल हुआ है।
इस मामले में एसडीएम ने क्या कुछ कहा है?
जी आपको बता दें कि एसडीएम संजीव कुमार उपाध्याय से टेलीफोनिक वार्ता हुआ है। उन्होंने साफ स्पष्ट कर दिया है कि मैंने ऐसा कोई आदेश नहीं दिया है और अगर ऐसी बात है तो मैं जांच कर उचित कार्रवाई करूंगा और उस गरीब को पट्टा दिलवाने का भी कार्य करूंगा।
जी बिल्कुल, बहुत बहुत शुक्रिया हमारे साथ जुड़ने के लिए, तमाम जानकारी के लिए। इस खबर पर हमारे संवाददाता रवि रावत जुड़े थे देवरिया से। 4 बजे की चार बड़ी खबरों में फिलहाल इतना ही। देश दुनिया की तमाम खबरों के लिए देखते रहिए prime TV.
कुछ भाव पुष्प।
आप देख रहे हैं prime TV, सच साहस सरोकार।
आपका पसंदीदा न्यूज चैनल prime TV अभी तक आप देख रहे थे जियो टीवी, एमएक्स प्लेयर के साथ साथ कई ओटीटी प्लेटफॉर्म्स पर, और अब ये आ गया है नेटविजन के चैनल नंबर 241 पर।
आप देख रहे हैं prime TV, सच साहस सरोकार।